जब नेपाल प्रीमियर लीग स्टार्ट हुई थी ना, तो सबको लग रहा था यार नेपाल प्रीमियर लीग के एक ही स्टेडियम में इतने सारे मैचेस दिए गए, मतलब सिर्फ और सिर्फ टीयू क्रिकेट ग्राउंड में इतने सारे मैचेस दिए गए, क्या ऑडियंस मौजूद होगी, क्या नेपाल की एनपीएल में व्यूअरशिप आएगी? क्योंकि कैन बोर्ड ने तो यहाँ पे वो पैसे दिए कि स्टार स्पोर्ट्स को जो है अपनी ब्रॉडकास्टिंग के लिए जो है वो एनपीएल में लाए, तो क्या दुनिया भर के फैंस वो एनपीएल के मैचेस देखेंगे? और गेस what, मैं आपको एक बात बताऊंगा ना, आप प्राउड फील करोगे। देखो, स्टेडियम के पर्सपेक्टिव से मैं बात थोड़ी देर बात करता हूं, लेकिन पहले मैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म की बात कर लूं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे नेपाल प्रीमियर लीग की व्यूअरशिप जो है ना वो रिकॉर्ड तोड़ जा रही है। मतलब आप अगर मेरे से पूछो तो जिस तरीके से पहले दिन मिलियन की लाइव वॉचिंग थी, मिलियंस की यूट्यूब के ऊपर, और सिर्फ और सिर्फ ये लाइव वॉचिंग जो है वो नेपाल के लोगों की थी। आज भी मैं देख रहा था सुबह वाले मैच में जब चितवान राइनोज और काठमांडू गुरखास के बीच में हो रही थी, तभी भी भाई दो लाख ढाई लाख की वॉचिंग जो है वो जा रही थी। और उसके बाद कार्नाली याक्स वर्सेस जनकपुर वाले मैच में तो वो बहुत अच्छी खासी वॉचिंग जो है जा रही थी। और मैं ये सिर्फ नेपाल की आ, बात कर रहा हूँ, एक्शन स्पोर्ट पे जो लाइव चल रहा होता, दुनिया की तो मैंने बात ही नहीं की है। दुनिया भर के फैंस जो है वो एनपीएल अलग अलग प्लेटफॉर्म पे देख रहे थे। और अगर मैं आपको बताऊं तो आप हैरान मत होना, नेपाल प्रीमियर लीग की व्यूअरशिप जो है वो कॉन्टिन्यूअसली जो है वो बढ़ रही है। अगर आप आ, इंडिया में देखोगे तो इंडिया से बहुत सारे फैंस जो है वो फैन कोड ऐप पे जो है आ, वो देखते हैं। अगर मैं इंडिया, नेपाल और एशिया की बाहर की बात करूं तो लोग यूएसए, कोई कोई सऊदी अरबिया, दुबई, कतार, मतलब बहुत डिफरेंट डिफरेंट कंट्री से जो है ना एनपीएल को देखी जा रही है। एंड कहीं ना कहीं ये एक बहुत ज्यादा पॉजिटिव साइन जो है नेपाल प्रीमियर लीग को लेके कि यार इस तरीके से आपकी अगर वॉचिंग बढ़ती गई तो ओवरऑल आप कह सकते हो एनपीएल आने वाले टाइम में वो एक रिकॉर्ड बना देगा सबसे ज्यादा व्यूअरशिप को, क्योंकि जिस तरीके से लोगों ने आईपीएल को प्यार दिया उसी तरीके से एनपीएल को प्यार दे रहे। मैं और मेरे कमेंट सेक्शन में ही खुद बहुत सारे लोग जो है वो यूएसए में रहते हैं, बहुत सारे लोग दुबई में रहते हैं और उनको जो है एनपीएल देखना होता है एंड ओवरऑल वो लोग देखते हैं। तो इससे ना एक अंदाजा लगा लेना चाहिए कि एनपीएल के व्यूअरशिप जो है वो कॉन्टिन्यूअसली जो है आपकी बढ़ रही है, क्योंकि पहले दिन और उसके बाद फिर दूसरे दिन में आप सोचोगे तो इतनी अच्छी वॉचिंग आना कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव साइन है। दूसरी चीज है दूसरी चीज ये है कि लोगों ने कहा था कि यार एनपीएल सिर्फ एक ही ग्राउंड में करवाया जाएगा, टीयू क्रिकेट ग्राउंड में, और बड़े-बड़े जो एक्सपर्ट्स है उनका ये कहना था कि यार टीयू क्रिकेट ग्राउंड में अगर मैचेस होंगे तो ऑडियंस शायद एक दिन ही आएगी, उसके बाद आना बंद कर देगी, क्योंकि लोग जो है फिर वो एक ही स्टेडियम में देख देख के बोर हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आज आप अगर व्यूअरशिप देखते ना, पूरी की पूरी स्टेडियम जो है वो फुल पैक थी, मतलब पूरा का पूरा स्टेडियम आप कह सकते हो फुल था। बहुत सारे लोग तो टिकट लेके भी आज भी जो है वो नहीं देख पाए।
तो इससे एक बात तो पता चल रही है कि एनपीएल को लेके जो क्रेज है, टीम्स को लेके जो क्रेज है, वो कम नहीं हो रही है। मतलब पहला मैच यहाँ पे जनकपुर वर्सेस विराटनगर का था, दूसरा match Chitwan rhinos versus Kathmandu Gurkhas के बीच में, और तीसरा मैच जो है जनकपुर वर्सेस कार्नाली याक्स के बीच में। ओवरऑल फैंस ने पूरे के पूरे स्टेडियम को जो है वो भर दिया था। लोग टिकट ले लेके भी जो है मैचेस नहीं देख पा रहे, बहुत सारे लोगों को तो टिकट ही नहीं मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एनपीएल की जो व्यूअरशिप आ रही है, ये एक बहुत ज्यादा पॉजिटिव साइन है नेपाल क्रिकेट को लेकर। और देखो, मैंने पहले भी कहा था कि जिस तरीके का क्रेज क्रिकेट को लेकर नेपाल में है, कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में आपको ये बहुत बड़ी बड़ी क्रिकेटिंग बोर्ड के साथ में मैचअप करते हुए दिखेंगी व्यूअरशिप के मामले में, क्योंकि पूरी दुनिया के लोग जो है जिस तरीके से आईपीएल को देखते हैं उसी तरीके से एनपीएल देख रहे हैं। एंड आज शिखर धवन जब स्टेडियम में घूम रहे थे ना, तो लोग मतलब बहुत ज्यादा खुश थे, बहुत ज्यादा प्यार जो है इंडिया के खिलाड़ी शिखर धवन को दिया, न्यूजीलैंड के प्लेयर जिमी निशम को दिया। तो ओवरऑल आप कह सकते हो जो फैंस है वो दिल जीत रहे। इसको लेके जिमी निशम ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पे वो पोस्ट भी किया कि यार ब्यूटीफुल नेपाल, समझ रहे हो, जब मैचेस खत्म हुए उनके बाद जो है जिमी निशम ने पोस्ट भी किया। तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत ज्यादा पॉजिटिव साइन है नेपाल क्रिकेट को लेके। एंड मैं तो चाहूंगा इसी तरीके से व्यूअरशिप बढ़नी चाहिए, क्योंकि अभी तक सिर्फ और सिर्फ तीन ही मैच हुए और तीन मैच में आपकी व्यूअरशिप जो है वो रिकॉर्ड तोड़ रही है, बहुत बेस्ट आ रही है। अब कल का मैच जो है वो सुदूर पश्चिम रॉयल्स वर्सेस विराटनगर के बीच में है, एंड उसके बाद फिर जो है दूसरा मैच है चितवान वर्सेस पोखरा के बीच में, शायद मेरे हिसाब से देखना पड़ेगा मेरे को एक बार शेड्यूल। लेकिन मैं एक कल का भी एक बात बता दूं तो कल भी जो है आपका स्टेडियम फुल पैक होने वाला है, क्योंकि सुदूर पश्चिम रॉयल्स की फैन फॉलोइंग भी जो है वो बहुत ज्यादा है। अगर मैं इनफैक्ट बात करूं, सुदूर पश्चिम रॉयल्स जो है वो सबसे ज्यादा फैन फॉलोइंग वाली फ्रेंचाइज है एनपीएल के अंदर। तो ये एक बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव साइन है नेपाल क्रिकेट को लेके, नेपाल के फैंस को लेके। एंड ओवरऑल नेपाल के फैंस ने पूरी दुनिया को ये चीज बताया है कि यार आ, हम जो है किसी भी फैन बेस से कम नहीं है। चाहे आप इंडिया के साथ में कंपेयर कर लो, हमारे अंदर उतना ही क्रेज है जितना इंडियन फैन बेस रखती है, जितना ऑस्ट्रेलियन फैन बेस के अंदर है, जितना इंग्लैंड फैन बेस के अंदर है। ओवरऑल इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया से तो मैं ऊपर ही कहूंगा, because Nepal में कंटिन्यूसली यहाँ पे मैचेस होंगे और आपको कंटिन्यूसली जो है ये स्टेडियम फुल पैक होते हुए दिखेगा। बाकी इसको लेकर आपका जो कुछ कहना है नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, और ये बताना जरूरी था ताकि लोगों को ये पता तो चले कि यार एनपीएल की जो व्यूअरशिप है वो कितनी ज्यादा आ रही है। सोशल मीडिया पर अगर आप देख लो, वहां पे फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, हर जगह आप देखोगे एनपीएल को लेके जो है वो बातें चल रही है।